स्वागत और फिर्टा कैसे हैं आप सब आज जैसा कि आप टाइटल देख रहे हैं कि महावीर कांग कजुचन महावारत की जो पात्रा महादेवी कुंती के द्वारा जो प्रचार में है हिंदूों के ग्रंथ में पौराने ग्रंथों में कि कान के रास्ते उनका चर्म हुआ थ तो कई सारे जो बिरोधी लोग हैं मने जो सनातन धर्म का मजा कोड़ाने वाले लोग हैं तो उनको ये बड़ा मौका मिलता है काफसर मिलता है भला बताओ कान के द्वारा भी बच्चे पैदा हो सकते हैं क्या तो सही बात है दूसरे जो अंदेविश्वासी लोग हैं जिनके पाद खुद का लोजिक नहीं है अंदेविश्वासी हैं वो इस बात पर कायम रहते हां कान के द्वारा हुआ फोगा सबसे पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा कि ये इस प्रकिर्टी में कहीं भी कुछ भी कभी भी किसी के साथ हो सकता है निश्चत रूप से हो सकता है समझ रहना आप लोग तो क्योंकि ये सरस्टी रहसे से भरी होई हो सभी रहसों का परदावास मनुष्य अभी तक नहीं कर पाया है ये ध्यान रखना तो इसलिए जो आप कहा रहे है जो आँखों से देखा है वही सत्य है कानों से सुना है वही सत्य है ऐसा बहुत कुछ है जो आपकी आँखों से जो आपके जो सुक्ष में दर्सी यंत्र होते हैं उनकी भी अभी पकड में नहीं आए जब वो आ जाते हैं तो उनको बैक्यानेक्टोग लिख देते हैं है ना तो बहुत बहुत रहस्यों से भरी हुई सरेश्टी है प्रकेरती है तो एक परसेंट संभावना हो सकते है कि कांग से पैदा हुए हूँ लेकिन अब मैं हिया पर अपना एक अलग लोचिक जो पुरालिक क्रंथ हैं उसमें जो लोभी लैज़ी जैसे आज कल कथाव आचक है हो जो लोग लोग अर्थ का अनर्थ करते हैं करते हैं और ऐसे उल जलूल कहनिया सुनाती है जिससे कि हिंदु धर्म की बदनामी हो या फिर वो प्रूब्ड ना हो ब्योहरी सिद्ध ना हो प्रक्टिकली वो अन्प्रूब्ड हो अब उनको खुद नहीं पता कभी रिसर्च चतु किया नहीं केवल एक पुस्तक रामान पढ़ने मातर से एक भगबत पढ़ने मातर से क्या तुम इन चीजों को समझ पाओगे अगर तुम केवल रोटी कमाने के लिए ही कथा बाच रहे हो तो तुम कभी सच्चे विद्वान कभी हो ही नहीं पाओगे ठीक है ना तो मेरे कहनेकार्थ यह है कि जो मुगल जब इसलामिक संस्किर्टी का हमला हुआ भारत के उपर हमारा आरिस समाज कहता है इस बात को तो मद्यकार्ण यूग में जो हिंदू धर्म के महान करंथ थे नालंदा जैसे विश्व विद्वानों में 6-6 महीने तक आग सुलकती रहे ददकती रहे सब पुस्तकार्य को चलाकर नश्ट कर दिया गया बचे हुए जो पुस्तके थी कुछे पुस्तके है possible कुछे द्वानों ने छुपा करके रखे है और कुछ नए पुस्तकों को जोड़कर के जो लोवी लाचची बिद्वान थे वो किसी भी जाती के हो सकते हैं वो प्रह्मन भी हो सकते हैं तथक थे शत्री राजबूत भी हो सकते हैं कोई भी छोटी जाती बड़ी जाती के हिंदूओं के कोई भी हो सकते हैं नो मेटर यार और उसमें मिलाबट करती हैं ऐसे कथा कहानिया डालती हैं जैसे कि मुहमद साब के बारे में ही आता है कि 6 साल की बच्ची के साथ उन्होंने पहले निखा किया उसके बाद में फिर उन्होंने साधी किया उनके भी जीवन से जुड़े हुई कहानिया है जब उनके जीवन से जुड़े हुई कहानिया है हमेसे याद रखना कोई भी होता है चोर वेक्टी जो होता है तो वो चाहता है उसकी चोरों की गैंग बड़ी हो जाए अब है साहुकार मानों चोर कहीं जा रहा है दूसरे देश में और बहाँ पर साहुकार इमानदार लोग रह रहे हैं सच चरित्र वारे ले रहे हैं तो फिर वो चाहेगा कि उनके इतिहास को बिगाड़ा जाए उनके इतिहास में भी यह दिखाये जाए कि इनके पूर्वच गलत है जैसे कि आपकी कहानियों में दिखाया कि ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी ने जो है अपनी पुत्री के साथ में हराम किया मुख अला किया ऐसा लिखा हुआ है या तो ऐसे किताबों को मेंसे ये मैटर निकाल दो अगर ये गलत है तो और या फिर आपको सुनना पड़ेगा ताना सुनना पड़ेगा है न? तो समझ में आ रहा है न? तो इन फिर्दु धर्म की जो पोथियां है सब की गए तो या फिर अर्थ का अनर्थ किया गया है जैसे कि सूर्य की सूर्ये सबसे पहले लोग कहते हैं कि ये शूर्ये एक आख का गोला है उसने σεks कैसे किया होगा मने कुंती के पास कैसे आये होए आपकी चमकारी को बता दो ये आखके गोले को गीता में सूर्य नहीं काया, मैं भ्रांती दूर कर रहा हूँ, मैं एक पक्ष का समर्थ तक नहीं हूँ, मैंने का है मैं समिक्षाबादी में विसले शक हूँ तभी जो है बुराईयां दूर होंगी, कुरितियां दूर होंगी, आडमबर दूर होगा तो कहने का अर्थीय है कि सूरिय वो नहीं है थे जो आपका गोला है समझे रहे ना सूरिय नाम के प्रतापी राजा थे उनका आभाण किया था जब उन्होंने मंतर दिया था कौन थे वो सबसे ज़्यादा कुरोधी दुर्वासा दुरवासान है उनकी सेवा से कुंती की पर सन्हों करके उस बाले का वो मंत्र दिया था मंत्रमा ने वो विधी बताय थी आगान करने की वो किसी भी देव था देव एक जाती विशेस रही है हलो देव कौन है देव एक जाती विशेस रही है जैसे ब्रह्मन एक जाती विशेस हो गई चत्री एक जाती विसेस हो गए हो समय-समय पर जातियों के नाम बदलते हैं जैसे पहले असुर जाती होते हिक्शय महावारत किनर जाती होती तो इनक्त समय नाम बदलते रहे हैं पहचान इंकी मिटती गई बदलते गई रुप अंतरत हो गई horrifying किया जैसे पहले अपने लोग अपने अब है आफ कि यह ले लो पुरानी बार चोड़े तो उन को अनकर कर दे किया मैंंद अब उनको उत्तर पीरदेश में या हर्याना में उनको प्रन जाटब है जाटब कहना लगे हैं ह। और कहीं पर यह Adventure Polony कि या कि सागर लिखाते हैं सागर भी लिखते हैं कहीं के यह गौतम लगाते हैं अपने टाइटल की आगए तद्थी जाते हैं लेकिशे असूर्ड जाती थि ध्यान देना ऐसी देव जाती थी और इनका भी एक लोगों था लोगğ का मन इस्थान है वो भी हेमाले में हैलकापुरी के वादर्दम कहा है ऐसी जो देवस जातियां रहें देवसक्तियां रहें चुकि यह वैग्यानिक टाइप के लोग थे तो जहां पर जो है या तो यह बंद प्रांतों में रहते ते यह पहाड़ी और नदियों की किनारे क्यों राकर यह प्रकरती के उपाशक थे और प्रकरती पर उपाशक का मतलव उस पर खोज करते थे परियावर्म के उपर, बच्छतत्यों के ऊपर और अपनी योग सातना करते थे और भूट सारे हत्यार भी बनाते थे जैसे संकर जी का पाशूपतास्त्र था कहीं कोई सास्त्र था यह देवता जो थे घ्ञानिक टाइप थे जैसे कि आज जो घ्ञानिक लोग हैं उनका कोई रहने का एक निवास सिथान होता है बहाँ पर कोई आम आत्मियों का रह्शेन नहीं होता है जहाँ पर भेज्ञानिक psychology नोय रखा जाता है या वो रहते हैं एक निवास दिमृवाज जहां आर्मी एक देव सक्ति थे, देव-सक्ति ऐक मतलो ऐसले कि जिस तरह से आज लोग उससूरी को कह रहा है आख गोले वाले के लिए, नहीं प्रकाश्य व्यक्ति, यससफि व्यक्ति, प्रक्रम व्यक्ति, इक अच्छे व्यक्यान करतो तो उनोंने इंसे कहा कि मैं तुम्हें पुत्र उन्होंने इनका आवान किया मैंने कोई ऐसी टेक्निक थी जैसे आज हमारे पास में मुबाइल है हम किसी को प्रकार से मंत्र दिया तो मंत्र देने का अर्थ केवल कान में मंत्र फूकना नहीं होता है ध्यान देना आपको परिभासाओं को विश्तिरित करना मंत्र का अर्थ होता है सला देना या मंत्र ग्रंथों में तो मंत्र लेख दिया है क्योंकि लोगों ने देखा नहीं सुना उसको मंत्र हो सकता है कोई जादू की कोई ऐसी बैग्यानिक डिभी दिया हो कोई ऐसा पदार्थ दिया हो कोई ऐसा इस्टुमेंट दिया हो कि जिस यह मेरी द्रेश्टी में तब तक एलोजिक रहेगा जब तक यह प्रूब्ट नहीं हो जाता है वेक्यानिकों के द्वारा कि कान से भी बच्चा कान से कीड़े तो पैदा हो सकते हैं चूत्रों से कीडा तो पैदा हो सकता है यान है न gent कहीं से विनाख से भी हो सकता है निकल सकता है लेकिन मनुष्य के सरीर से मनुष्य की आकरती का काण के दूआरा पैदा हो जाना ये इल्लोचिक है मैं इसे अभी तब तक एकूरी नहीं करूंगा जब तक ये विज्ञान सिद्ध नहीं हो जाता है तो आप भी तब तक इस चीज़ से आसायमाती रही है और सुधार करें फिर वो क्या था तो इनका नाम करण क्यों रखा करण कहते है कान कान के रास्ते पैदा हुए ऐसी बात नहीं करण नाम का एक स्थान था करण को रहने का ऐसे कान की आकरती वाला इस्थान माने बहूल भुलिया जैसे एक इस्थान था जहां पर उनकी पहचान को गोपनिया रखा जाए और उनकी बद्धनामी ना हो ठीक है न वह इसी बद्धनामी की तरसे जब वो बच्चा प्यादा हुआ तो उसको गंगाजी में नदी में प्रभा कर दिया ताकि उनकी आगे वाली मेरेड लाइब भरवाद ना हो तो वो जो सूर्य थे सूर्य ने कहा बताओ मेरे लिए क्या क्या एक मजी एक धार्विश है तो कुंतिची ने कहा कि मैंने तो ऐसे ही उद्धसुक्ता बस आपका अभान करत सकते हैं मैंने तो चेक किया था कि उनका जो इंस्टुमेंट है दुर्वासाजी का जो मंत्र है वो काम करता भी है या नहीं उद्धसुक्ता वर्स किया था वो डर गहीं उन्होंने कर नहीं मेरा आना बिफल नहीं जाएगा चुंकि वो देवकोटी के थे सामर्थवान थे तो उन्होंने कहा कि जो है अब मैं तुमारे लिए पुत्र देखे जाओंगा तो इसमें सामर्थ मुर्थ का कुछ नहीं था वो प्रभावित हो गयते आकर्सित हो गयते उनके रूप और लामान के उपर कुंती और उन्होंने उनके साथ में सेक्स किया अभिस्वास से से फैदाने को करण प्रांत जैसे कुंडल पूर नाम की जगह होती है होती है तो वहां पर क्या कुंडल पूर पूर माने होता है निवास इस्थान और कुंडल माने कुंडल की आकरती जैसा कुछ इस्थान माने कुछ खासियत होती है उस इस्थान की तो उसी तरह का नामकर संग्या दे डी जाते है जैसे रामपुर है रामपुर का मतलब क्या है मेरापूर है ऊंदिनफी ऐसे होते हैं जो तहुत गंगापूर होता है है जो सकता कभी मीराजी मेठेरी हो cynख कभी निकले है यह रामर को प्रताहबू हुआ हो टो तो समझने की जरूरत है हमारे लिए और तब भरोसा करें और अपने सनातन धर्म से कुरीतियों को कुपर्थाओं को पाखंट को आधमर को में चोड़ों जिसका तुम जवाब ना दे सकों तो मैं तब तक असमयत रहोंगा जब तक ये प्रूव नहीं हो जाता है समझ रहे ना तो जन्म का यह की दौर है यूनिक प्रतेश है पुर्सम इस तरहियों के मात्यम से जो होता है परचिनन की पर करिया है वही दौर है तो उन्होंने उनको कर लिया था आगे इस तरह की दोनों को एक जानकारी प्राप्त आप लांगों से बात करने बहुत अच्छा रहता है और फिर मिलेंगे और